वाट्स फ्रेश एवरीवन वेलकम बैक तो दे चैनल अडिस्वाइश सुल्तान इंड वाचिंग नो हिपप, नो हिपप के लास्ट एपिसोड में मैंने आपको दिखाया था कि किस तरह से आप अपने घर पे अपने स्मार्टफॉन पे वोकल्स डब कर सकते हैं, वोकल्स को ए बीट के साथ या फिर अपने क्राव के सौंग या इंस्ट्रूमेंट के साथ अगर आप एक कवर सिंगर है तो तो इसके अपर मैंने काफी रिसर्च की काफी यूट्यूब के वीडियो देखें बट मुझे कोई सैटिस्फेक्टरी वीडियो नहीं मिला क्योंकि most of the time यतने क अपर आप आप जो आपके मोबाइल पर काम करेगी काफी अच्छा काम करेगी iOS और Android दोने ही प्रेटफर्म पर प्रेटफर्म पर चेक किया है और इसकी परफॉर्मिन्स काफी ज्यादा सॉलिड है काफी ज्यादा पावरफुल है तो इस एप के बारे मैं आपको फड़ा फ आपको डाउनलोड कर लेना है इस एप को जिसका नाम है बैंड लैब यह बैंड लैब आपको इसली मिल जाती है दोनों ही प्लेटफर्म पर आईफोन के लिए iOS पर और Android फॉंट के लिए Google Play Store पर काफी इसी है इसको तूनना और इस्टॉल करना साथ ही साथ में लिंक दे दे अब मोबाइल स्क्रीन और जैसे कि आप देख रहे है कि मैंने ये अप अल्रेडी डाउनलोड कर ली है इसे कहते है बेंड लैब एप और इस तरह से आपको इसका आइकन देखेगा आप इसे खोलेंगे और जैसी आप इसे खोलते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है जो आपको instrument आपका music है जो आपका crowd के है जो आपकी beat है आपको वो इसमें import करनी है see यहाँ पर मेरी beat import हो रही है and yes it has been imported आपको इसलिए यहाँ पर मेरी beat देख रही है now we need to import our vocals जो हमने dub किया है जो हमने edit करके ready करके रख लिए है तो हमने जाना है import track पे import track पे जाने के बाद हमने वापस browse करना है इसको और यह है मेरे dub vocal now इसको थोड़ा better तरीके सम करेंगे उसके लिए मैं इसको लेकर चलता हूँ दूसरी screen पे आप देखिए अब मैंने इसको इस तरह से आपके सामने यह पूरा एक इसका interface आजाएगा जहां पर आप इसे play कर सकते हैं अगर आपको अपने rap vocal dub करने या कोई perfect timing में से fix करना है तो सबसे पहले हमने अपने डबल क्लिक करना है डबल क्लिक करना rap vocal को और देखना है कि perfectly कहां पर जाके perfectly fit होते हैं तो सबसे पहले हम एपनी beat ज्यान से सुननी है तो I think यह इधर कहना अच्छी है जासर कि आप देख रहे हैं आप बार से देख सकते हैं बार से आपको पता चल जाएगा एक आपको आइडिया मिल जाएगा कि आप सही जगा पे इसे लेकर चाह रहे हैं कि नहीं लेकर चाह रहे है मिडल क्लास फैमली कि लोनों की दुगाने चोटी ना स्टोर को हैं इमली कंचल टू और साइकल की टूटी चैन भी आइ तिंक यह मैंने बिल्कुल परफेक्टली मैच कर रही है क्योंकि आप देखिए यह बार उपर जो आपको बार दिख रहे हैं लंबे लंबे बार और नीचे वोकल्स में लंबे लंबे बार यह दोनों इकठे आपके टैली कर रहे हैं तो बेसिकली यह जो मैं आपको डैमो दिखा रहा हूँ यह सिर्फ आपको एक डैमो दिखाने का परपस है इसमें मुझे आपको यह नहीं दिखाना है कि मेरे स्किल्स क्या है कि और मैं किस तरह से मिक्स मास्टर कर सकता हूँ it's just a demo so that आपको ये चीज़े सीखने में कोई problem ना हो आपको ये चीज़े समझने में कोई problem ना हो तो आपने जैसे ये चीज़ आपने beat के साथ अपने placements आपने ठीक कर लिए अब आपको exactly पता है कि आपको कहाँ पर place करना है अपने vocals इस तरह से आपने ये कर लिए next step आपको करना है ये आप चेक कर सकते हैं कि आपके vocals पे आप निचे ये चो graphs है आप ये graphs दबाएंगे equalizer type के और इससे सामने आपको पूरी screen दिख जाएगी आप इससे वापस दबाएंगे तो बंद हो जाएगा अगर आपको कुछ dub करना है और आपको उसके लिए sound चाहिए तो आप सुन सकते हैं आपको click sound भी ये provide करता है अगर आपको कुछ dub करना है ताकि आप flow में dub कर पाएं अपने snares को properly hit कर पाएं बट अभी हमने सबसे पहले क्या करना है मैं आपको दिखाना चाहता हूं किसमें आप वोकल पर अगर आपको कुछ equalizers या आपको कुछ special effects आपको डालना है तो आप इसमें कैसे कर सकते हैं तो आप double click करेंगे इस पर अपने vocal value उसमें जहां पर आपका mic था तो जैसे आप उस पर double click करेंगे तो आपके सामने ऐसा किछ interface आ जाएगा तो ये आपके vocals है जो basically आपने edit कर रखें अब इसमें आपको option मिलता है आपको अगर इसमें pitch करना है अपने vocals को आप देख सकते हैं अगर आपको auto tune जैसी आपको कोई feel चाहिए आपको कोई ऐसा effect चाहिए जो आपका basically auto pitching हो जो आपकी pitch को correct कर सकें तो भी आप इसे देख सकते साथ ही साथ आप इसका preview भी सुन सकते हैं इसमें मुझे auto pitch करने की जुरत नहीं लग रही है तो मैं इसको auto pitch नहीं करूंगा button case अगर आपको लग रही है तो आप इसे easily कर सकते है then you can go to fx fx में आपको बहुत सारे अलग-अलग style के आपको इसमें fx मिल जाएंगे जो आपकी जैसे आप अंची रैप यूज करते हो तो आप इसमें देख सकते हो कि आपके रैप वोकल सोड़े से बैटर पॉलिश्ट होकर आ जाते है तो जैसे आपने देखा कि आपकी वोकल की quality थोड़ी सी enhance हो जाती है तो अगर आपको ये यूज करना है तो आप इसे यूज कर सकते तो आप इसे undo कर सकते हैं undo करने के बाद यहाँ पर अपने lyrics के note लिख सकते हैं यहाँ पर अपनी settings आप चेक कर सकते हैं इस setting में आपको exactly पता चल जाएगा कि आपके song का tempo क्या है 120 tempo इस song का और आपको पता चल जाएगा कि आप कि की scale पे गा रहे हो तो यह C major पर तो basically आपको दोने चीज़े पता चल जाती है now coming back to my vocals अब यहाँ पर vocals पर हम आ जाते हैं और हम वापस जाते हैं यह वहला जो यहाँ पर कहरो आपको cloud के निचे देख रहा है जैसी आप इसे push करते तो आप वापस अपने interface पर जाते हैं so guys हम वापस आगे हैं अपने home screen के interface पे जो इस interface का लेकि नहीं है ऐसा तो नहीं है कि हमारे rap beat का volume काफी जादा है और vocals clear सुनाई नहीं दे रहे या फिर vice versa तो एक बार हम इसे फिर से चेक कर लेते है मुझे लग रहा है कि हमें अपने rap के vocals को थोड़ा सा और amplify करना चीए so that कि beats से थोड़ा सा जादा clear हमारे rap vocals सुनाई दे तो ह हम जाएंगे यहां पर जो graph में आपको पिछली बार भी का था उस पर और यहां पर जो हमारी dubbing जो second file है इसके vocal हम थोड़े से बढ़ा देते हैं I think इतने बढ़ाने से हमारा काम बन जाएगा वापस चलते और चेक करते हैं कि हमने जो अभी vocals बढ़ाए हैं अब वो कैसे mix कर कर रहे हैं middle class family खिलोनों की दुकाने छोटी ना स्टोर को हैं अबली कंचलर टू और साइक यह काफी ज्यादा perfect sound कर रहा है vocals के level और beat के level properly match कर रहे हैं vocals हमारी थोड़ी सी amplified है साथ ही साथ आप यह भी देख सकते हैं कि हमारे जो vocals है वो properly snare को hit कर रहे हैं जो beat में snare है उसे hit कर रहे है next चीज आपको क्या करनी है you have to save this project तो हम यहाँ पर जो यह cloud का sign है हम इस पर जाके इसे save करेंगे यह save हो चुका है revision saved यहाँ पर हमारा हो चुका है अब हमने वापस जाना है उस पर so guys हमने save कर लिया है अपना पूरा project और अब हमें जाके export करना है अपना mp3 अपना wave file जो भी तक हमने mix किया है अपना mixdown हम export करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है हमें जाना है सबसे last icon पे जो की folder के अंदर music का आपको icon देखेगा हमें उसे press करना है और हमारे project कर नाम था Demo No Hip Hop जो के भी private है क्योंकि हमने इसे भी publish नहीं किया है तो जैसे हम इसे खोलते हैं तो आपके सामने आपकी beat आपको दिख जाती है you have to play it out आपको चेक करना है कि वही beat है properly इसमें कोई problem तो नहीं है I think this is the same beat जो भी हमने properly mix की है जो हमने properly mastered की है volumes इसके हमने set की है और beat और vocals होनी perfect यहां पर sound करे तो now सबसे important question स्वक्राइब कासे करना तो यहां पर जो arrow है आपको से safe करना है आपको option जाएगा download का तो download as audio तो आप इसे as audio save कर सकते है अपनी files में आप mail कर सकते है इसे अपने आपको whatsapp कर सकते है किसी friend को whatsapp कर सकते है mail कर सकते हैं Google Drive आप इसे अपलोड कर सकते हैं या किसी और software पर ले जाके आप इसे further process करते हैं but मेरे इसाब से this is final for me so I will be saving it in my files. So guys that was quite easy and simple to use isn't it? तो हमने फड़ाफट सेखा है किस तरह से हम अपने vocals को mix and master कर सकते हैं किसी भी beat के साथ, instrumental के साथ या फिर किसी crowd के साथ और हमारा song ready हो जाता है और हमें इसका output जो मिलता है वो मिलता है audio output MP3 या wave format में तो I think आपके सारे doubts आच clear होगे होंगे इस topic को लेकर आपको यह topic कैसा लगए और आपको यह video कैसा लगए और आपको यह video कैसा लगए आपके साथ जपको बड़ ख değilतमानार Gonna एंज है बापको यह झाल कर रसों है कैसा झापकी यह झाल कि और गऱए लोन वाई दोाग्पो हमें रह झाल